नमस्कार मित्रों, आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे अपने यूट्यूब चैनल medical dost में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सेफिवा 200 टेबलेट के बारे में। तो इस टेबलेट का उपयोग किन किन बीमारियों में किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक बने रहे, तभी आपको इस टेबलेट के बारे में सही इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। तो दोस्तों, ये 10 टेबलेट की स्ट्रिप आपको किसी भी मेडिकल केमिस्ट पे मिल जाएगी। प्राइस की अगर बात की जाए तो एक सौ उन्नीस रुपये इस टेबलेट की प्राइस है और इसमें सॉल्ट मिलाया गया है cefixime दो सौ एम जी इसमें सॉल्ट मिलाया गया है और इस दवा को मार्केट करता है रोम्बा हेल्थ केयर द्वारा मार्केट किया जाता है। तो दोस्तों, जान लेते हैं किन किन बीमारियों में इस टेबलेट का आप उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये एक एंटीबायोटिक दवा है। इस दवा का उपयोग अगर आपको कान में कोई इन्फेक्शन है, त्वचा का संक्रमण, गले में इन्फेक्शन है या गले में दर्द रहता है, टाइफाइड बुखार हो गया है, मूत्र मार्ग का इन्फेक्शन है, टॉन्सिल का प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की समस्या है, साइनस का प्रॉब्लम, गोनोरिया का रोग है, न्यूमोनिया हो गया है, फेफड़ों का संक्रमण है, तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है। तो अब दोस्तों जान लेते हैं डोज के बारे में। तो इस टेबलेट का डोज रहता है एक बड़े व्यक्ति को एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम को खाना खाने के बाद लेना है। इस टेबलेट को लेने के बाद कुछ साइड इफेक्ट नज़र आ सकते हैं, जैसे कि सिर दर्द होना, सुस्ती, पेट में दर्द, मतली उल्टी, पेट में गैस बनना, लाल चकत्ते, दस्त लगना। इस टेबलेट को लेने के बाद ऐसे कुछ साइड इफेक्ट दिखे तो तुरंत आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो जान लेते हैं किन किन लोगों को इस टेबलेट का उपयोग नहीं करना है। तो अगर आपको ड्रग एलर्जी है, आंतों में सूजन है, लीवर का रोग है, पेट में सूजन है, तो आप इस टेबलेट का उपयोग ना करें। प्रेगनेंसी महिलाएं, स्तनपान कराने वाली महिलाएं, आप अपनी मर्जी से इस दवा का प्रयोग ना करें। और आप पहले से किसी प्रकार की एंटीबायोटिक दवाई खा रहे हैं तो इस टेबलेट का उपयोग करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। इस दवा को लेने के बाद अल्कोहल का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें दोस्तों। और आप अपनी मर्जी से इस दवा का प्रयोग ना करें, क्योंकि एक ये एक एंटीबायोटिक दवा है, इसलिए आप अपनी मर्जी से इस दवा का प्रयोग ना करें। डॉक्टर की पर्ची होना बहुत ज़रूरी है, तो आप अपनी मर्जी से इस दवा का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें दोस्तों। दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी आपको कैसे।